ओम शांति। आज 22 मई 2019 के ईश्वरीय महावाक्य। अब एक नज़र Aaj Ki MURLI की मुख्य पॉइंट्स पर। आज बाबा ने कहा, जहाँ पर राग या द्वेष कुछ भी नहीं, ऐसे दैवी परिवार का भाती बनने के लिए खूब पुरुषार्थ करना है। भले बीमार भी हो तो भी बुद्धि में शिव बाबा की याद हो। हर एक अपने दिल से पूछे, हमारे याद का चार्ट ठीक है और कितनों को आप समान बनाया है। भले कहाँ भी घूमने फिरने जाते हो तो भी अंदर में याद बाप की रहे। जांच करनी है, हमारे अंदर कोई गड़बड़ तो नहीं है। देह अभिमान रिंचक भी नहीं हो। बाबा ने कहा, भले इस समय सब पुरुषार्थी हैं, परंतु एम ऑब्जेक्ट तो सामने रखो। आज बाबा ने कहा, मैं आया हूँ तुम बच्चों को परमधाम घर ले चलने, जिसके लिए तुमने आधा कल्प भक्ति की है। फिर कहा, कोई चलना चाहे व ना चाहे, ड्रामा अनुसार जबरदस्ती भी हिसाब किताब चुकतू कराए ले चलूंगा। फिर बाबा ने कहा, तुम्हारे हर कदम में पदम जमा होते हैं और कदम है ये मुरली की पढ़ाई और योग। और लास्ट में बहुत ही रमणीक शब्दों में कहा है कि बच्चे, तुम्हें तोता बनना है, कबूतर नहीं। बाबा ने ऐसा क्यों बोला, ये समझने के लिए सुनते हैं अब मुरली विस्तार से। आज मुरली का सार है, मीठे बच्चे, ज्ञान की बुलबुल बन आप समान बनाने की सेवा करो। जांच करो कि कितनों को आप समान बनाया है। याद का चार्ट क्या है। प्रश्न, भगवान अपने बच्चों से कौन सी प्रॉमिस करते हैं जो मनुष्य नहीं कर सकते? उत्तर, भगवान प्रॉमिस करते, बच्चे मैं तुमको अपने घर जरूर ले जाऊंगा। तुम श्रीमत पर चलकर पावन बनेंगे तो मुक्ति और जीवन मुक्ति में जाएंगे, नहीं तो मुक्ति में हर एक को जाना ही है। कोई चाहे न चाहे, जबरदस्ती भी हिसाब किताब चुकतू करा के ले जाऊंगा। बाबा कहते, जब मैं आता हूँ तो तुम सबकी वानप्रस्थ अवस्था होती है, मैं सबको ले जाता हूँ। ओम शांति। बच्चों को अब पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए। जो गायन है, सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, यह सब गुण धारण करने हैं। जांच करनी है हमारे में यह गुण है, क्योंकि जो बनते हैं वहां ही ध्यान जाएगा तुम बच्चों का। अब यह है पढ़ने और पढ़ाने पर मदार। अपने दिल से पूछना है कि हम कितनों को पढ़ाते हैं। संपूर्ण देवता तो कोई बना नहीं है। चंद्रमा जब संपूर्ण हो जाता है तो कितनी रोशनी करता है, यहाँ भी देखा जाता है। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार हैं।
यह तो बच्चे भी समझ सकते हैं, टीचर भी समझते हैं। एक एक बच्चे पर नजर जाती है कि क्या कर रहे हैं, मेरे अर्थ क्या सर्विस कर रहे हैं। सब फूलों को देखते हैं, फूल तो सब हैं, बगीचा है ना। हर एक अपनी अवस्था को जानते हैं, अपनी खुशी को जानते हैं। अतीन्द्रिय सुख में जीवन हर एक को अपनी अपनी भासती है। एक तो बाप को बहुत बहुत याद करना है, याद करने से ही फिर रिटर्न होती है। तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने के लिए तुम बच्चों को बहुत सहज उपाय बताता हूँ। याद की यात्रा हर एक अपने दिल से पूछे, हमारे याद का चार्ट ठीक है और किसी को आप समान भी बनाता हूँ? क्योंकि ज्ञान बुलबुल होना, कोई पैरेट्स हैं कोई क्या है, तुमको कबूतर नहीं पैरेट तोता बनना है। अपने अंदर से पूछना बड़ा सहज है, कहाँ तक हमको बाबा याद है, कहाँ तक अतीन्द्रिय सुख में रहते हैं। मनुष्य से देवता बनना है ना। मनुष्य तो मनुष्य ही है, मेल अथवा फीमेल दोनों देखने में तो मनुष्य ही आते हैं। फिर तुम दैवी गुण धारण कर देवता बनते हो, तुम्हारे सिवाय और कोई देवता बनने वाले ही नहीं हैं। यहाँ आते ही हैं दैवी घराने का भाती बनने। वहां भी तुम दैवी घराने के भाती हो, वहां तुम्हारे में कोई राग द्वेष का आवाज भी नहीं होगा। ऐसे दैवी परिवार का बनने के लिए खूब पुरुषार्थ करना है। पढ़ना भी कायदे अनुसार है, कभी मिस नहीं करना चाहिए। भल बीमार हो तो भी बुद्धि में शिव बाबा की याद हो। इसमें तो मुख चलाने की बात नहीं है। आत्मा जानती है हम शिव बाबा के बच्चे हैं, बाबा हमको ले चलने के लिए आए हैं। यह प्रैक्टिस बहुत अच्छी चाहिए। भल कहाँ भी हो परंतु बाप की याद में रहो। बाप आए ही हैं शांति धाम और सुख धाम ले चलने। कितना सहज है। बहुत हैं जो जास्ती धारणा नहीं कर सकते। अच्छा याद करो, यहाँ सब बच्चे बैठे हैं, इनमें भी नंबरवार हैं। हाँ, बनना जरूर है। शिव बाबा को याद जरूर करते हैं। और संग तोड़ एक संग जोड़ने वाले तो सब होंगे, और कोई की याद नहीं रहती होगी। परंतु इसमें पिछाड़ी तक पुरुषार्थ करना पड़ता है, मेहनत करनी है। अंदर में सदैव एक शिव बाबा की ही याद रहे। कहाँ भी घूमने फिरने जाते हो तो भी अंदर में याद बाप की ही रहे। मुख चलाने की भी दरकार नहीं रहती। सहज पढ़ाई है, पढ़ाकर तुमको आप समान बनाते हैं। ऐसी अवस्था में ही तुम बच्चों को जाना है। जैसे सतो प्रधान अवस्था से आए हैं, उस अवस्था में फिर जाना है। यह कितना सहज है समझाने में। घर का काम काज करते चलते फिरते अपने को फूल बनाना है।
जांच करनी है, हमारे में कोई गड़बड़ तो नहीं है। हीरे का दृष्टांत भी बहुत अच्छा है अपनी जांच करने के लिए। तुम खुद ही मैग्नीफाई ग्लास हो, तो अपनी जांच करनी है, मेरे में देह अभिमान रिंचक भी तो नहीं है। भले इस समय सब पुरुषार्थी हैं, परंतु एम ऑब्जेक्ट तो सामने है ना। तुम्हें सबको पैगाम देना है। बाबा ने कहा था, अखबार में भल खर्चा हो, यह पैगाम सबको मिल जाए। बोलो, एक बाप को याद करो तो विक्रम विनाश हो जाएं और पवित्र बन जाएंगे। अभी कोई पवित्र नहीं है। बाप ने समझाया है, पवित्र आत्माएं होती ही हैं नई दुनिया में। यह पुरानी दुनिया अपवित्र है, एक भी पवित्र हो न सके। आत्मा जब पवित्र बन जाती है तो फिर पुराना शरीर छोड़ देती है। छोड़ना ही है। याद करते करते तुम्हारी आत्मा एकदम पवित्र बन जाएगी। शांति धाम से हम एकदम पवित्र आत्मा आई, फिर गर्भ महल में बैठी, फिर इतना पार्ट बजाया, अब चक्कर पूरा किया, फिर तुम आत्माएं जाएंगी अपने घर, वहां से फिर सुखधाम में आएंगी। वहां गर्भ महल होता है। फिर भी पुरुषार्थ करना है उच्च पद पाने का। यह पढ़ाई है। अभी नरक वैशाल्य विनाश हो, शिवालय स्थापन हो रहा है। अब तो सबको वापस जाना है। तुम भी समझते हो, हम यह शरीर छोड़ जाकर नई दुनिया में प्रिंस प्रिंसेस बनेंगे। कोई समझेंगे हम प्रजा में चले जाएंगे। इसमें बिल्कुल लाइन क्लियर हो, एक बाप की ही याद रहे और कुछ भी याद न आए। इसको कहा जाता है पवित्र बैगर। शरीर भी याद न रहे। यह तो पुराना छीछी शरीर है ना, यहाँ जीते जी मरना है, यह बुद्धि में रहना है। अभी हमको वापस घर जाना है। अपने घर को भूल गए थे, अब फिर बाप ने याद दिलाया है। अभी यह नाटक पूरा होता है। बाप कहते हैं अभी तुम छोटे बड़े सबकी वानप्रस्थ अवस्था है। वानप्रस्थ किसको कहा जाता है यह भी तुम जानते नहीं थे। ऐसे ही जाकर गुरु करते थे। तुम लौकिक गुरुओं द्वारा आधा कल पुरुषार्थ करते आए हो, परंतु ज्ञान कोई भी नहीं। अब बाप खुद कहते हैं तुम छोटे बड़े सबकी वानप्रस्थ अवस्था है। मुक्ति तो सबको मिलनी है, छोटे बड़े सब खत्म हो जाएंगे। बाप आया है सबको घर ले जाने। इसमें तो बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए। यहाँ दुख भासता है, इसलिए अपने घर स्वीट होम को याद करते हैं, घर जाना चाहते हैं, परंतु अकल तो है नहीं। कहते हैं हम आत्माओं को अब शांति चाहिए। बाप कहते हैं कितने समय के लिए चाहिए? यहाँ तो हर एक को अपना अपना पार्ट बजाना है। यहाँ कोई शांत थोड़ी रह सकते।
आधा कल्प इन गुरुओं आदि ने तुमसे बहुत मेहनत कराई। मेहनत करते भटकते भटकते और ही अशांत बन पड़े हो। अब जो शांति धाम का मालिक है वह आकर सभी को वापस ले जाते हैं, पढ़ाते भी रहते हैं, भक्ति करते ही है निर्वाण धाम जाने के लिए, मुक्ति के लिए। यह कभी भी किसी के दिल में नहीं आएगा कि हम सुख धाम में जाएं। सब वानप्रस्थ में जाने के लिए पुरुषार्थ करते हैं। तुम तो पुरुषार्थ करते हो सुख धाम में जाने के लिए। जानते हो पहले वाणी से परे अवस्था जरूर चाहिए। भगवान भी प्रॉमिस करते हैं बच्चों से, मैं तुम बच्चों को अपने घर जरूर ले जाऊंगा, जिसके लिए तुमने आधा कल्प भक्ति की है। अब श्रीमत पर चलेंगे तो मुक्ति जीवन मुक्ति में चलेंगे, नहीं तो शांति धाम तो सबको जाना ही है। कोई चलना चाहे व ना चाहे, ड्रामा अनुसार सबको जाना है जरूर। पसंद करो न करो, मैं आया हूँ सबको वापस ले चलने। जबरदस्ती भी हिसाब किताब चुकतू कराए ले चलूंगा। तुम सतयुग में जाते हो, बाकी सब वाणी से परे शांति धाम में रहते हैं। छोड़ेंगे कोई को भी नहीं, नहीं चलेंगे तो भी सजा देकर मार पीट कर भी ले चलूंगा। ड्रामा में पार्ट ही ऐसा है, इसलिए अपनी कमाई करके चलना है तो पद भी अच्छा मिलेगा। पिछाड़ी में आने वाले क्या सुख पाएंगे? बाप सबको कहते हैं जाना जरूर है, शरीरों को आग लगाए बाकी सब आत्माओं को ले जाऊंगा। आत्माओं को ही मेरे साथ साथ चलना है। मेरी मत पर सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण बनेंगे तो पद भी अच्छा मिलेगा। तुमने बुलाया है ना कि आकर हम सबको मौत दो। अब मौत आया कि आया, बचना किसको भी नहीं है। छिछी शरीर रहने वाले नहीं हैं, बुलाया ही है वापिस ले चलो। तो अब बाप कहते हैं बच्चे इस छीछी दुनिया से तुमको वापिस ले चलूंगा। तुम्हारा यादगार भी खड़ा है, दिलवाड़ा मंदिर है ना, दिल लेने वाले का मंदिर। आदि देव भी बैठा है, शिव बाबा भी है, बाप दादा दोनों ही हैं। इनके शरीर में बाबा विराजमान है। तुम वहां जाते हो तो आदि देव को देखते हो, तुम्हारी आत्मा जानती है यह तो बाप दादा बैठे हैं। इस समय तुम जो पार्ट बजा रहे हो उसकी निशानी यादगार खड़ा है। महारथी, घोड़े सवार, प्यादे भी हैं। वह है जड़, यह है चैतन्य। ऊपर में बैकुंठ भी है। तुम मॉडल देख कर आते हो कैसा दिलवाड़ा मंदिर है। तुम जानते हो कल्प कल्प यह मंदिर बनता है ऐसे ही। जो तुम जाकर के देखेंगे कोई कोई मूंझ पड़ते हैं। यह सब पहाड़ियां आदि टूट फूट गई फिर बनेंगी कैसे?
यह ख्यालात करने नहीं चाहिए। अभी तो स्वर्ग भी नहीं है, फिर वह कैसे आएगा? पुरुषार्थ से सब बनता है ना। तुम अभी तैयारी कर रहे हो स्वर्ग में जाने लिए। कोई कोई उलझन में आकर पढ़ाई ही छोड़ देते हैं। बाप कहते हैं इसमें मूंझने की तो दरकार ही नहीं है, वहां सब कुछ हम अपना बनाएंगे। वह दुनिया ही सतो प्रधान होगी। वहां के फल फूल आदि सब देख कर आते हैं, शुभ रस पीते हैं। सूक्ष्म वतन मूल वतन में तो यह कुछ है नहीं, बाकी यह सब है बैकुंठ में। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है। यह निश्चय तो पक्का होना चाहिए। बाकी किसी की तकदीर में नहीं है तो कहेंगे यह कैसे हो सकता है। हीरे ज्वारात जो अभी देखने में ही नहीं आते हैं वह फिर कैसे होंगे, पूज्य कैसे बनेंगे? बाप कहते हैं यह खेल बना हुआ है पूज्य और पुजारी का। हम सो ब्राह्मण, देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। यह सृष्टि चक्र जानने से तुम चक्रवर्ती राजा बनते हो। तुम समझते हो तब तो कहते हो बाबा कल्प कल्प भी आपसे मिले थे, हमारा ही यादगार मंदिर सामने खड़ा है, इसके बाद ही स्वर्ग की स्थापना होगी। यह जो तुम्हारे चित्र हैं इनमें कमाल है, कितना रुचि से आकर के देखते हैं। सारी दुनिया में कहाँ भी कोई ने नहीं देखा है, न कोई ऐसा चित्र बनाकर ज्ञान दे सकते हैं, कॉपी कर न सके। यह चित्र तो खजाना है जिससे तुम पद्मा पदम भाग्यशाली बनते हो। तुम समझते हो हमारे कदम कदम में पदम है। पढ़ाई का कदम, जितना योग रखेंगे, जितना पढ़ेंगे उतना पदम। एक तरफ माया भी फुल फोर्स में आएगी। तुम इस समय ही श्याम सुंदर बनते हो। सतयुग में तुम सुंदर थे, गोल्डन एज्ड, कलयुग में हो श्याम, आयरन एज्ड। हर एक चीज ऐसे होती है। यहाँ तो धरती भी कल राठी है, वहां तो धरती भी फर्स्ट क्लास होगी। हर चीज सतो प्रधान होती है। ऐसी राजधानी के तुम मालिक बन रहे हो, अनेक बार बने हो, फिर भी ऐसी राजधानी के मालिक बनने का पूरा पुरुषार्थ करना चाहिए। पुरुषार्थ बिगर प्रारब्ध कैसे पाएंगे? तकलीफ कोई नहीं है। मुरली छपती है, आगे चलकर लाखों करोड़ों के अंदाज में छपेगी। बच्चे कहेंगे जो कुछ पैसे हैं वह यज्ञ में लगा दें, रख कर क्या करेंगे? आगे चल देखना क्या क्या होता है। विनाश की तैयारियां भी देखते रहेंगे, रिहर्सल होती रहेगी, फिर शांति हो जाएगी। बच्चों की बुद्धि में सारा ज्ञान है, है तो बड़ा सहज, सिर्फ बाप को याद करना है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते। गुड मॉर्निंग बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला पॉइंट, इस शरीर को भी भूल पूरा पवित्र बैगर बनना है। लाइन क्लियर रखनी है। बुद्धि में रहे अब नाटक पूरा हुआ, हम जाते हैं अपने स्वीट होम। दूसरा पॉइंट, पढ़ाई के हर कदम में पदम है, इसलिए अच्छी तरह रोज पढ़ना है। देवता घराने का भांति बनने का पुरुषार्थ करना है। अपने आप से पूछना है कि हमें अतीन्द्रिय सुख कहाँ तक भासता है, खुशी रहती है। आज का वरदान, अपने टाइटल की स्मृति के साथ समर्थ स्थिति बनाने वाले स्वमानधारी भव। अपने टाइटल की स्मृति के साथ समर्थ स्थिति बनाने वाले स्वमानधारी भव। बाबा ने कहा, संगम युग पर स्वयं बाप अपने बच्चों को श्रेष्ठ टाइटल देते हैं, तो उसी रूहानी नशे में रहो। जैसा टाइटल याद आए वैसी समर्थ स्थिति बनती जाए। जैसे आपका टाइटल है स्वदर्शन चक्रधारी, तो यह स्मृति आते ही परदर्शन समाप्त हो जाए। स्वदर्शन के आगे माया का गला कट जाए। महावीर हूँ, यह टाइटल याद आए तो स्थिति अचल अडोल बन जाए। तो टाइटल की स्मृति के साथ समर्थ स्थिति बनाओ, तब कहेंगे श्रेष्ठ स्वमानधारी। आज का स्लोगन है, भटकती हुई आत्माओं की चाहना पूर्ण करने के लिए परखने की शक्ति को बढ़ाओ। भटकती हुई आत्माओं की चाहना पूर्ण करने के लिए परखने की शक्ति को बढ़ाओ। ओम शांति। मुरली में बाबा अक्सर एक श्रीमत देते हैं कि अपना चार्ट जरूर लिखो, लेकिन चार्ट में क्या लिखना है वह 7 Points सुनने के लिए आप Aaj Ki MURLI का HOMEWORK जरूर सुनें। ओम शांति।